हे व्हाट्सअप गाइज, क्या हाल चाल? उम्मीद है आप सब बढ़िया होंगे। तो गाइज आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप माइनक्राफ्ट के अंदर एक इजी सा वेस्ट सुपर स्मेल्टर कैसे बना सकते हो, जिसके अंदर आप चुटकी भर में हज़ारों आइटम्स को स्मेल्ट कर सकते हो। तो गाइज इस सुपर स्मेल्टर को बनाने के लिए आपको जो जो आइटम चाहिए वो निम्नलिखित प्रकार से हैं। आपको चाहिए थोड़े बहुत बिल्डिंग ब्लॉक, एक red stone lamp, thirty two furnace, एक लीवर, पाँच रेड स्टोन टॉर्च, आपको चौदह पावर रेल चाहिए और एक स्टैक रेल, चार चेस्ट, दो माइन कार्ट विद हॉपर, दो गिलास ब्लॉक। अभी गाइज आपको ये सभी आइटम्स ले लेने हैं अपने सुपर स्मेल्टर को बनाने के लिए। अभी गाइज सुपर स्मेल्टर बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक डबल चेस्ट प्लेस करनी है। इस चेस्ट के लेफ्ट साइड आपको पांच बिल्डिंग ब्लॉक प्लेस करने हैं। इसके बाद गाइज आपको इस वाली चेस्ट के ऊपर दो गिलास ब्लॉक लगा देने हैं और पहले वाले गिलास ब्लॉक के ऊपर एक रेड स्टोन लैंप लगाना है, दूसरे वाले के ऊपर एक building block. Red stone lamp के आगे आपको एक लीवर लगा देना है। ये हो जाएगा अपना स्मेल्टर को ऑन ऑफ करने का बटन। अभी गाइज आपको दोनों गिलास ब्लॉक के ऊपर दो बिल्डिंग ब्लॉक लगा देने हैं और गाइज इस चेस्ट के पीछे आपको क्राउच होकर तीन हॉपर इस तरीके से लगाने हैं। अभी गाइज आपको तीसरे वाले हॉपर के साइड में सोलह हॉपर और कनेक्ट करने हैं। आप सोलह या सोलह से कम या सोलह से ज़्यादा बीस, तीस, बत्तीस, चालीस जितने भी आपको हॉपर कनेक्ट करने हैं आप लगा सकते हो। आपको जितना भी बड़ा अपना स्मेल्टर बनाना है आप उतने हॉपर इसके आगे लगा देना। तो गाइज मैं सोलह हॉपर्स का स्मेल्टर बनाने वाला हूं तो मैं सोलह हॉपर्स लगा रहा हूं और गाइज सोलह हॉपर्स हमको सेम चेस्ट के आगे भी लगा देने हैं। अभी इन सभी हॉपर्स के ऊपर जो हमने साइड में लगाए हैं इन सभी हॉपर्स के ऊपर क्राउच होकर एक एक फर्नेंस लगा देनी है और सेम हमको पीछे वाले हॉपर्स के ऊपर सोलह फर्नेंस लगा देनी है। अभी दोनों तरफ ये फर्नेंस लगाने के बाद इन सभी फर्नेंस के पीछे हमको क्राउच होकर एक एक हॉपर लगा देना है। ये जो हॉपर्स हम फर्नेंस के पीछे लगा रहे हैं इनके अंदर से फर्नेंस के अंदर फ्यूल जाएगा और क्राउच होकर हमको फर्नेंस के ऊपर भी एक एक हॉपर लगा देना है जिनके अंदर से फर्नेंस के अंदर स्मेल्ट होने वाले आइटम्स जाएंगे। तो गाइज जिस तरीके से हमने इस वाली साइड फर्नेंस के साथ हॉपर्स कनेक्ट किए हैं उसी तरीके से हमको दूसरी वाली साइड भी इन सभी फर्नेंस के साथ पीछे की तरफ और ऊपर की तरफ हॉपर्स कनेक्ट कर देने हैं।
अभी गाइज हमको इस स्मेल्टर के पीछे वाले इन दोनों हॉपर्स के पीछे क्राउच होकर दो बिल्डिंग ब्लॉक कनेक्ट करने हैं। एक ब्लॉक इधर लगाकर गाइज हमको इधर बिल्डिंग ब्लॉक से यू शेप बना देनी है। पीछे इस तरीके से बिल्डिंग ब्लॉक लगाने के बाद आपको आगे की तरफ चार बिल्डिंग ब्लॉक इधर लगाने हैं। और गाइज आपको पीछे भी यू शेप में बिल्डिंग ब्लॉक इस तरीके से लगा देने हैं। गाइज आप नीचे वाले इस वाले ब्लॉक को तोड़ देना। अभी एक बिल्डिंग ब्लॉक इस वाले कोने में लगा देना है। उसके बाद गाइज हमको इन सभी हॉपर्स के ऊपर रेलिंग सिस्टम बिछाना है, जिससे इन हॉपर्स के अंदर आइटम और फ्यूल जा सके। अभी एक power rail red stone lamp के ऊपर लगाने के बाद इसके आगे हमको नॉर्मल रेल सात आठ नौ कितनी भी बिछा देनी है। और सात या आठ रेल लगाने के बाद फिर से हमको एक पावर रेल लगानी है। फिर उसके बाद गाइज हमको फिर से आगे की तरफ नॉर्मल रेल लगानी है। इधर लास्ट वाले हॉपर के ऊपर हमको एक पावर रेल लगानी है। इस पावर रेल के आगे हमको यू शेप में रेल्स लगा देनी है और गाइज दूसरी तरफ चले जाना है हॉपर्स के ऊपर। अभी इस वाली हॉपर की लेयर के ऊपर भी हमको सेम तरीके से ही रेल बिछानी है। जिस वाले हॉपर के ऊपर नॉर्मल रेल आएंगी आपको उस वाले हॉपर के ऊपर नॉर्मल रेल लगा देनी है। बाकी गाइज पावर रेल वाले हॉपर के आगे मतलब बराबर में आपको पावर रेल ही लगानी है। अभी गाइज ये सेम रेलिंग सिस्टम हमको नीचे वाले हॉपर्स के ऊपर भी बिछाना है। सबसे पहले एक पावर रेल, इसके आगे गाइज हमको सात आठ नॉर्मल रेल लगा देनी है। यहाँ पर एक पावर रेल आ रही है तो इसके नीचे वाले हॉपर के ऊपर भी हमको पावर रेल ही लगानी है। अभी गाइज सेम तरीके से हमको आगे की तरफ भी रेल्स लगा देनी है। यहाँ पर भी पावर रेल ही आएगी, इसके आगे हमको नॉर्मल रेल से यू शेप बनानी है। और गाइज यहाँ पर भी एक पावर रेल ही आएगी, इसके बाद नॉर्मल रेल हमको आगे की तरफ लगा देनी है। इस वाले हॉपर के ऊपर भी एक पावर रेल लगाकर इसके आगे फिर से हमको नॉर्मल रेल लगा देनी है। गाइज आप लास्ट वाली पावर रेल को प्लेस करने से पहले इन वाली साइड वाली पावर रेल्स को आगे की तरफ थोड़ा सा एक्सटेंड कर लेना, बाद में इनको तोड़ देना, वरना ये सारी पावर रेल्स एक साथ कनेक्ट हो जाएंगी। तो आपको इस तरीके से इस लास्ट वाली पावर रेल को लगाना है। उसके बाद गाइज आपने जो ये टेम्परेरी रेल्स लगाई थी इनको आप तोड़ देना और वापस से इन ब्लॉक्स को लगा देना है। अभी गाइज इसके बाद आपको इस वाली पावर रेल के ऊपर एक क्राउच होकर हॉपर कनेक्ट करना है, जिसके ऊपर आपको एक डबल चेस्ट प्लेस कर देनी है। अभी आपको इन दोनों रेल लाइन के ऊपर एक एक mine cart with chest place कर देनी है। और अभी बारी आई पावर रेल को पावर देने की, तो आपको मिडल वाली दोनों पावर रेल के पीछे दो दो बिल्डिंग ब्लॉक कनेक्ट करने हैं। आपको आगे वाली पावर रेल के पीछे भी दो बिल्डिंग ब्लॉक लगा देने हैं और इन दोनों बिल्डिंग ब्लॉक के आगे आपको दो दो रेड स्टोन टॉर्च लगानी है।
आपको आगे वाली पावर रेल को भी पावर देनी है, उसके लिए आप एक रेड स्टोन टॉर्च इस वाले ब्लॉक के ऊपर लगा देना। और गाइज ये जो साइड वाली दो पावर रेल बची हैं ये होंगी गाइज इस रेड स्टोन लैंप वाले लीवर से एक्टिवेट। इसके बाद गाइज ये जो ऊपर वाली चेस्ट है ना गाइज, और ये जो माइन कार्ट विद चेस्ट है, ये हो जाएंगी आपकी फ्यूल और स्मेल्ट किए हुए आइटम की चेस्ट। तो ऊपर वाली चेस्ट तो हो गई आपकी फ्यूल की चेस्ट। आप फ्यूल के लिए कुछ भी यूज कर सकते हो, आपको आपके पास जिस भी टाइप का फ्यूल है, आप लावा बकेट, कोल या गाइज वुड या गाइज ये स्टिक्स यूज कर सकते हो। बस वो जलनशील पदार्थ होना चाहिए, मतलब कि फ्यूल आप कोई सा भी फ्यूल यूज कर सकते हो। और गाइज आपकी जो ये माइन कार्ट विद चेस्ट है ये हो गई गाइज आपकी वो वाली चेस्ट जिसके अंदर आप आइटम्स को स्मेल्ट करोगे। तो बस हो गया काम। और इसी के साथ अभी अपना ये सिंपल सा इजी सा बेस्ट सुपर स्मेल्टर बनकर रेडी है। अभी आपको इसके अंदर जितने भी आइटम्स स्मेल्ट करने हैं आप एक साथ कर सकते हो, काफ़ी फास्ट तरीके से वर्क करता है। आपको बस इस रेड स्टोन लैंप वाले लीवर को ऑन करना है और आपका सुपर स्मेल्टर बनकर रेडी हो जाएगा, मतलब एक्टिवेट हो जाएगा। अभी गाइज ये दोनों माइन कार्ट विद चेस्ट इधर से घूमती रहेंगी और गाइज आपने जो भी इनके अंदर आइटम और फ्यूल रखे हैं वो फर्नेंस के अंदर जाती रहेंगी। और गाइज इस वाले स्मेल्टर के अंदर ऐसा नहीं है कि एक फर्नेंस चल रही है और साइड वाली फर्नेंस बंद पड़ी है, इसमें गाइज सारी फर्नेंस एक साथ एक्टिवेट रहेंगी और सभी फर्नेंस में एक साथ आइटम्स स्मेल्ट होंगे। और गाइज ये वाला जो स्मेल्टर है ना वो सच में सुपर फास्ट है, ये गाइज एक साथ काफ़ी सारे आइटम्स को स्मेल्ट कर देता है। अभी मुझे इस सुपर स्मेल्टर को एक्टिवेट किए हुए लगभग एक मिनट भी नहीं हुई है और गाइज मैं आपको दिखाता हूँ कि इतने समय में इसने कितने आइटम्स को स्मेल्ट कर दिया। गाइज देखो एक मिनट से पहले ही लगभग दो स्टैक आइटम्स को स्मेल्ट कर दिया। और गाइज आप एक बारी स्पीड देखो कितनी स्पीड से ये आइटम्स को स्मेल्ट कर रहा है। तो गाइज आप भी इस तरीके से इस सुपर स्मेल्टर को बना सकते हो, काफ़ी ईजी है। बाकी मैं आपको इस स्मेल्टर में फ्यूल के लिए लावा सजेस्ट करूंगा क्योंकि लावा माइनक्राफ्ट का बेस्ट फ्यूल सोर्स होता है। और गाइज अगर आपको लावा फार्म का ट्यूटोरियल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।